ओम स्रीगने सायनमा दोस्तू एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तू आज इकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 6 नवंबर बुद्दवार की रासी फल के बारे में कि इह दिन तुला राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पा पूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा तुला राशी वालों के लिए बुद्दुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज कुछ राजनितिक लोगों से मुलाकात आपकी लोग प्रियता को बढ़ाएगी साथ ही जन संपर्क का दाइरा भी विस्थ दित करेगी संतान की तरफ से उनके करियर को लेकर आज कोई सुब समाचार आपको मिल सकता है आपका सिद्धान्तवादी दरश्टिकॉण समाज और धार्मिक इस्थल में आपको सम्मान जनक उपादी प्रदान करवा सकता है साती धार्मिक और आध्यात्मिक गत्य वीदियों में आज आपका महत्पपूर्ण योगदान रहेगा प्रॉपर्टी संबंदित कोई रुका हुआ काम पूरे हुनी की आज संभाव ना है दोस्तो आज के दिन का समय आपको अच्छे बुरे की समझ दे रहा है साती भग्य और संतान संबंदित कामों में भी सुविधा प्रदान कर रहा है आपका विवेक और आदर्स वादी स्वभाव आपके लिए आज महत्पपूर्ण उपलब दियां दिलाएगा दोस्तो आज ग्रह इस्तिती आपके लिए काफी संतोस जनक है जो लोग आपके खिलाफ थे आज वही आपके पक्ष में आएंगे और संबंदों में भी काफी सुदार आएगा सभी काम आज सांतिपूर्ण तरीके से संपन होते हुए चले जाएंगे दोस्तो भावुकता की बजाए वेवारिक दस्टिकोन आपके कामों में सायक रहेगा आपकी सकारात्मक वे संतुलित सोच आपको आगे बढ़ने और अपने कारों को सुचारों रूप से संपन करने में मदद करेगी दोस्तो घर में किसी धार्मिक उत्सव के आयोजन की भी आज योजना वनेगी आप दोबारा से अपने आपको तरो ताजा महसूस करेंगे साथ ही रुकी हुई बड़ी पेमेंट आज मिलने से आर्थिक इस्तिती में काफी हद तक सुधार आ जाएगा जिससे आपको काफी सुकून मिलेगा और आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लीते हैं जैपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता हैं दोस्तो किसी भी प्रकार की उधारी से आज दूर रहें धनके लेन देन समबन्दी कारें करने से छल या धोके के आप सिकार हो सकते हैं कोई भी काम करने में ज़्यादा सोच विचार में समय ना लगाए इस से समय आपके हाथ से निकल सकता है सामाजिक रिस्तों को मदूर बना कर रखना आवश्चक है कभी कभी कुछ नकार अत्मक पुरानी बातें दुबारा उठ सकती है जिसकी वज़े से आप अपने मनोवल में काफी हद तक कमी महसूस करेंगे अपने स्वयभाव को पोजेट लोग नाजायज फायदा उठा सकते हैं जिससे आपकी मन इस्थिती कुछ विचलित हो सकती है दूसरों के मसले सुल जाने में आपके कई महत्वपूर काम भी रुख सकते हैं दोस्तों किसी के साथ कोई वादा किया है तो अवश्चे पूरा करें नहीं तो समाज में आपकी छवी बिगड सकती हैं और कुछ लाबदायक मोके भी आपके हाथ से निकलने की आज संभाव ना हैं दोस्तों साती सात दिखावे की प्रवर्ती से भी आप दूर रहें इस समय धन संबंदी कुछ नुकसान दायक इस्तितियां प्रतीत हो रही हैं इसलिए किसी भी प्रकार क निवेस को आज फिलाल टाल डें संपत्ति संबंदित विवाद के मामलों में भी ध्यान रखें कि भाईयों के साथ संबंद खराब ना हो बच्चों की गतिविदियों पर ध्यान रखने की अतियावशक हैं उनके कुछ गलत आदते या संगत उन्हें परिशानी में डाल सकत हैं उन्हें शकारातमक कारों में व्यस्त करना अतियावशक हैं जो उनके भविश्य के लिए काफी लाबदाएक साबित होगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तों घर का माहौल अनुशासित और आज खुशन मा रहेगा प्रे विश्वास काफी अच्छा बना हो रहेगा दोस्तों नजवी के दिस्तेदारों से मेल मिलाप और घूमने फिरने का आज प्रोग्राम बन सकता है जिससे घर परिवार में वातावरन खुसनमा और सुकत बना रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं जब का वैवेशाय केरियर कै दिये गए ठोस निर्ने बहतरीन साबित होंगे और कामियाबी भी आपको वश्य मिलेगी आज मार्केटिंग तथा पेमेंट कलेक्ट करने जैसे कारों में समय अधिक व्यतीत करें शेयर वे रिस्क प्रवर्ती वाले कामों से दूर रहें आपके साथ चल या धूका धड़ी हो सकती है, नोकरी में किसी प्रिकार के इस्थान परिवर्तन या तबादले की भी आज इस्तितियां बन रही है, कार्य इस्थल पर किसी पडोसी के द्वारा लड़ाई जगडे जैसी इस्तिति बन रही है, कुछ कानूनी या निवेस सम्बन्दित जटिलताओं का भी आज को सामना करना पड़ सकता है वैविसाइक कार्य प्रणाली में बदलाव लाना आपके लिए आवश्चक है जिससे और अधिक बहतर परिणाम आपको हांसिल हो सकें दोस्तों वैविसाइक प्रतिष्ठान में अनुबभी और परिवार के वरिष्ट जनों की अनुमती और सहमती कार्य करने से काफी समस्यें आसानी से हल हो जाएंगी धन के लेन देन संबंदित कार्य में अचानक से कोई लापदाइक इस्तिती आज बनेगी जिससे आपको काफी खुशी का अनुबभ होगा दोस्तों कार्य छित्र में जो आप बदलाव संबंदित योजनाएं बना रहे हैं उन सबी पर अमल करने का आज उचित समय नहीं है इस समय अपनी अधिक्तम उर्जा निवेस सम्मधित कारों में लगाएं वर्तमान गतिविदियों पर अपना ध्यान केंजिर्ट करें आपके लिए बहतर रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहन शक है इसके लिए आप अपने खान पान पर ध्यान दें और आप अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए रोजाना योग करें वैयाम करें स्वास्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाई क्या हैं दोस्तों आज आप इशनान करने से भगवान श्री गनेश जी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्तél कश्टो को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्तEd परिशांयों कानत करेंगे और आपको जल्द ही विश्यस सुभ फलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कार रहे बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान श्री गनेश जी का अश्रबाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै श्री गनेश अवस्चे लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद